हेलो एवरीबॉडी, आज हम लोग क्लास फाइव से जो COMPUTER का फर्स्ट चैप्टर है वो देखने वाले हैं, जिसका नाम है बेसिक ऑफ computer. ठीक है, तो आज basics of computer जो है वो हम लोग स्टार्ट करेंगे। तो इसके स्टार्ट करने से पहले, जैसे पहले हम लोग तो ये देख लें कि आखिर COMPUTER है क्या, है ना, COMPUTER है क्या। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग इस इमेज को देखेंगे। यहाँ पे देखिए, इस इमेज को आप देख पा रहे होंगे। इस इमेज में क्या है कि एक cpu है, ठीक है, इसके बाद एक monitor है, एक आपका माउस है, दूसरा keyboard है, और एक जो है यहाँ पे नहीं है वो क्या होगा, यूपीएस है। ठीक है, that is also essential part of a computer, है ना, क्योंकि सारा डेटा जो स्टोरेज है अगर वो डायरेक्ट लाइट कट ऑफ हो जाए तो प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसलिए हम लोग क्या क्या देखेंगे, इसके अलावे एक क्या होगा हमारा जो छूट रहा है वो UPS, that is also essential part of the computer system. तो जैसे हम लोग COMPUTER की बात करते हैं तो मतलब COMPUTER का मतलब ये नहीं कि ये डेस्क सिर्फ ये रख दे तो ये COMPUTER हो गया, ठीक है, या फिर cpu रख दे तो ये COMPUTER हो गया, या फिर सिर्फ keyboard रख दे तो ये COMPUTER हो गया। नहीं, COMPUTER सिस्टम का ही मतलब होता है या COMPUTER का मतलब ही होता है combination of all these instrument. मतलब क्या कि आपके पास cpu होना चाहिए, अगर हम लोग डेस्कटॉप की बात कर रहे हैं तो monitor होना चाहिए, keyboard होना चाहिए, माउस होना चाहिए और एक यूपीएस होना चाहिए, है ना, ठीक है। तो अगर ये कंबाइंड होता है तो हम लोग कहते हैं दिस इज़ द COMPUTER. लेकिन अगर हम इंडिविजुअली कहें कि ये COMPUTER है तो ये गलत है, है ना, सॉरी। अगर हम लोग कहें कि ये COMPUTER है या फिर ये COMPUTER है या फिर ये COMPUTER है, ये COMPUTER है, तो ये गलत है। COMPUTER का मतलब क्या है, combination of all these devices are known as computer. ठीक है, मतलब क्यों, क्योंकि अगर इंडिविजुअल बोला जाए तो इसका नाम क्या होता है, इसका नाम तो cpu है, ये COMPUTER थोड़ी है। इसका नाम तो monitor है, ये COMPUTER थोड़ी है। इसका नाम तो keyboard है, है ना, जैसा कि हम लोग सब जानते हैं। और इसका नाम क्या है, माउस। तो क्या लगता है ये तो सारे अलग-अलग नाम हैं, तो keyboard ये COMPUTER थोड़ी है। लेकिन हाँ, एक चीज़ छूट गई और, यूपीएस, तो ये COMPUTER है, कैसा है, नहीं। लेकिन जब इन सारों को मिला दिया जाता है, इन सभी को मिला दिया जाता है, मतलब क्या आपका माउस हो गया, यूपीएस हो गया, cpu हो गया, monitor हो गया, keyboard हो गया, तो कहते हैं कि ये COMPUTER है, है ना, है ना, ऐसा है। क्योंकि अगर ऐसा नहीं होता तो फिर हम लोग एक को डेस्क, monitor नहीं कहते, एक को ये नहीं, ये cpu नहीं कहते, एक को keyboard नहीं कहते, सबको क्या कहते हैं, COMPUTER नहीं कहते। ठीक है, तो I hope समझ में आया होगा आप लोगों को कि COMPUTER का मतलब क्या हो गया। तो Combination of all these instrument, मतलब जब सारे डिवाइसेस साथ में हो तब वो COMPUTER कहला सकता है, नहीं तो सिर्फ अगर एक इंस्ट्रूमेंट हो तो वो COMPUTER नहीं कहला सकता है, है ना। तो चलिए अब हम लोग डेफिनेशन देख लेते हैं COMPUTER का क्या कहता है। A computer is called an electronic device that converts raw data, ठीक है, इनटू मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन। अब रॉ डेटा क्या है तो इसको समझने के लिए ऐसे देखते हैं हम लोग। मान लो आप ये टू और ये थ्री है तो आंसर कितना आएगा, आप बोलोगे फाइव। चलो भाई बढ़िया बात है, आप तो इंटेलिजेंट हो, आपको तो जोड़ना आता है। तो फाइव जो आ गया, आखिर ये फाइव कैसे आया? ये फाइव आया, इसका मतलब कहीं ना कहीं आप अपने ब्रेन में, आप अपने ब्रेन में क्या किए होगे, ऐड करने का काम किए होगे, क्योंकि आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो two plus three equals to इतना, two plus three equals to five, two plus three equals to five, two plus three equals to five, इस तरह जोड़ते जोड़ते अब आपको आदत हो गया है और आप बस जैसा ही नंबर देखते हो कि वो टू और थ्री है तो आप ऐड करके क्या करते हो, फाइव करते हो। तो ये जो है, ठीक है, ये कहलाता है आपका रॉ डेटा। अब बताइए रॉ डेटा क्यों कहलाता है? रॉ का मतलब क्या होता है, कच्चा होता है ना, तो क्या ये कच्चा है? हाँ, क्यों कच्चा है कह सकते हैं इसको कच्चा, क्योंकि अभी तक तो ये जुड़ा नहीं है ना, जुड़ने के बाद ना फाइव वैल्यू आएगा, तो ये इन्फॉर्मेशन है हमारे लिए, है ना। ये क्या है हमारे लिए, इन्फॉर्मेशन, और ये क्या है, रॉ डेटा है, ठीक है। तो कहता है COMPUTER क्या कि when raw data is processed, मतलब जब इसको जोड़ लिया गया और रिजल्ट फाइव दे दिया गया, that is known as information. ये क्या कहलाएगा, इंफॉर्मेशन कहलाएगा, है ना, ठीक है। तो चलिए डेफिनेशन देखते हैं। A computer is called an electronic device that converts raw data into meaningful information, है ना। मतलब क्या टू प्लस थ्री किए, that is known as five, तो ये क्या कहलाया, मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन कहलाया, ठीक है। It has many unique features because of which it is being applied in many fields to gen to generate different types of solution. कह रहा है क्या इसके पास इतना फीचर्स है, मतलब COMPUTER से इतने काम हो सकते हैं कि इसको हर जगह इस्तेमाल किया जाता है, है ना। चाहे आप देख लो, आप अगर रेलवे स्टेशन गए होगे तो वहाँ भी COMPUTER का इस्तेमाल किया जाता है, पुलिस स्टेशन गए तो नहीं होगे पर जानकारी होगा आपको, वहाँ भी हम लोग फ़ोटो में देखे होंगे, मूवी में देखे होंगे, वहाँ भी COMPUTER का इस्तेमाल किया जाता है। आपके स्कूल में भी COMPUTER का इस्तेमाल किया जाता है, आपके स्कूल के ऑफिस में भी COMPUTER का इस्तेमाल किया जाता है ना। ये फिर आप मॉल जाते हो तो मॉल में भी क्या होता है, COMPUTER का इस्तेमाल किया जाता है। आप सिनेमा हॉल में जाते हो तो वहाँ भी आपको दिखता है क्या COMPUTER का इस्तेमाल किया। तो मतलब कि आप every field, ठीक है, मतलब जहाँ भी चले जाओ आपको COMPUTER मिलना ही मिलना है, है ना। क्यों? क्योंकि इसके एडवांटेज इतने हैं। एडवांटेज मतलब क्या है, इसके फ़ायदे इतने हैं, ठीक है। तो COMPUTER का डेफिनेशन याद रहेगा। अब COMPUTER का डेफिनेशन क्या हो गया, a computer is called an electronic device that converts raw data into a meaningful information, ठीक है। यहाँ तक क्या हो गया, COMPUTER का डेफिनेशन हो गया कि रॉ डेटा को वो मीनिंगफुल इन्फॉर्मेशन में कन्वर्ट करता है, ठीक है। अब देखिए, अभी हम लोग कह रहे थे ना कि एडवांटेज बहुत है। एडवांटेज क्या क्या है, तो पहला स्पीड, ठीक है। स्पीड का मतलब क्या होता है, कितनी रफ्तार से च-, जैसे ट्रेन, यहाँ देखिए फिगर दिया हुआ ना, ट्रेन बुलेट है, ये बहुत रफ्तार से चलती है। तो सेम उसी तरह COMPUTER क्या जो है वो कैपेसिटी काफ़ी अधिक है, मतलब बहुत रफ्तार से काम करता है वो। अगर कैलकुलेशन आप बस लिखे ही हो टू प्लस थ्री और जैसे ही इक्वल्स लिखे आंसर आ जाएगा फाइव, ठीक है। तो ये चलो मान लो ये तो छोटा टर्म्स है, अगर मान लो आप लिख दिया ऐसे करके प्लस लिख दिए क्या three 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 इतना और इसको ऐड करना है, तो आपको हो सकता है जोड़ने में टाइम लगेगा। COMPUTER जैसे ही आप इतना लिख के इंटर मारोगे तो ऐसा ही उसका आंसर आ जाएगा। इसका मतलब क्या है, COMPUTER क्या वर्क बहुत फास्ट करता है, है ना। तो देखिए computer works at very high speed, ठीक है, उसका स्पीड क्या होता है, बहुत तेज होता है, अत्यधिक होता है। It is much faster in comparison with human being. Human being मतलब आदमी, मतलब क्या है, एक व्यक्ति से, मतलब एक ह्यूमन बीइंग से COMPUTER क्या होता है, काफ़ी अधिक कैलकुलेशन फास्ट कर सकता है, ठीक है। अब modern computer can process millions of instruction per second, ठीक है, मिलियन मतलब लाखों इंस्ट्रक्शन को एक बार में वो कंप्लीट कर सकता है। Its speed is measured in M I P S, million instruction per second. तो देखिए आप जब नोट्स बनाओगे ना तो आप पहला क्वेश्चन जो होगा इसको आप टिक मार्क कर लेना अगर आपके पास बुक है तो। एम आई पी एस का फुल फॉर्म आपसे पूछा जाएगा, what is the full form of M I P S, तो क्या होगा उसका, millions of instruction per second, है ना, मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकेंड, ठीक है। अब दूसरा है डिलीजेंस, ठीक है। तो डिलीजेंस क्या कहता है, COMPUTER नेवर गेट्स टायर्ड। जैसे मान लो कि आपको बोला जाए कि आप दो घंटे आपको पढ़ना है, तो चलो आप दो घंटे पढ़ लोगे। फिर आपको बोला जाए तीन घंटा पढ़ना है, तो चलो थोड़ा सा मेहनत करोगे और तीन घंटा COMPUTER। आप बोल रहे सात घंटे पढ़ना है, तो आप क्या हो, थक जाओगे ना, और फिर आप बोलोगे नहीं मैं नहीं पढ़ूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, आप क्या हो रहे हैं, थक जा रहे हो, आप टायर्ड हो जा रहे हो। पर COMPUTER से ऐसी फैसिलिटी नहीं है। COMPUTER को आप चाहो तो सौ घंटा काम करवा लो, दो सौ घंटा काम करवा लो, तीन सौ घंटा काम करवा लो, वो काम करता रहेगा। क्यों? क्योंकि उसमें ह्यूमन फीचर की तरह टायर्ड मतलब थकने की कैपेसिटी नहीं होती है। वो डिलीजेंस मतलब क्या, computer never gets tired and can work efficiently for hours, ठीक है, घंटों के लिए कर सकता है वो, एट ए स्ट्रेच, बिना थके हुए, unless and until there is a technical fault. और COMPUTER कब रुकता है, जब उसमें कुछ गड़बड़ी हो, नहीं तो वो जब जो काम आप बोलिएगा, अगर आप उसको गाना सुनाने बोल रहे हो तो गाना सुनाएगा आपको, अगर मूवी देखने के लिए बोल रहे हो तो मूवी दिखाएगा, अगर कैलकुलेशन कर रहे हो तो कैलकुलेशन करेगा।
मतलब कि पहला इस जो फीचर था, मतलब एडवांटेज था COMPUTER का, ठीक है। अभी हम लोग क्या देख रहे हैं, एडवांटेज देख रहे हैं ना, एडवांटेज देख रहे हैं। तो पहला एडवांटेज क्या था, स्पीड। दूसरा एडवांटेज क्या है, डेलिगेंस, ठीक है। तीसरा स्पीड, तीसरा इस जो एडवांटेज है वो है क्या, वर्सटैलिटी। वर्सटैलिटी क्या कहता है, a computer can perform multiple kind of job, ठीक है। मतलब आपको सॉन्ग भी सुना सकता है, आपको वीडियो भी दिखा सकता है, आपका कैलकुलेशन भी कर सकता है, इंटरनेट भी चला सकते हैं। ये सारे काम क्या करते हैं आप एक, एक समय में एक ही बार में कर सकते हैं। तो computer can perform multiple kind of jobs, it can work with a different types of data and can produce information in different types of media like graphics, audio, video, text, etc, ठीक है। मतलब वो एक बार में आपका ऑडियो, आपको गाना भी सुना सकता है, उधर वीडियो भी चला सकता है, आपका इंटरनेट भी चला सकता है, गेम भी खेल सकते हैं। तो इतना सारा काम क्या कर सकता है वो एक बार में आप कर सकता है। And can provide solution at a solution at different types of places like in school, shops, hospital, ठीक है। तो बहुत सारे जगहों पे इसका इस्तेमाल किया जाता है और जहाँ पे इसका इस्तेमाल किया जाता है वो बहुत ही आसान तरीके से काम को करता है, ठीक है। अगला है एक्यूरेसी। एक्यूरेसी मतलब क्या होता है, जैसे कहते हैं ना हम एक्यूरेट जवाब दे रहे हैं, एक्यूरेट जवाब बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं, बिल्कुल कंफर्म है कि मेरा आंसर सही है, मतलब क्या बिल्कुल शुद्ध और सही रूप से। तो कहते हैं क्या, computer is an accurate machine, it never makes a mistake and work exactly according to the instruction given to it. जैसा आप उसको कह दो करने के लिए बिल्कुल वैसा ही करेगा, बिल्कुल गलत नहीं करेगा अपने तरफ से, है ना। A modern computer has detection technique also through which errors can be detected and corrected easily. जैसे अभी आप अगर मोबाइल में देखते हो ना, गूगल वाला माइक बना होता है, उस माइक पे आप बोलोगे कि मुझे गाना सुनाओ, ठीक है, तो देखना कि बहुत सारे गाना का लिस्ट आ जाएगा। तो ये कैसे करता है, जो आप बोलते हो, जो इंस्ट्रक्शन देते हो वही काम वो करता है, वो बिना इंस्ट्रक्शन थोड़ी काम करता है, ठीक है। अगला, हाई स्टोरेज कैपेसिटी। अभी जैसे मान लो आप एक अपना पेंट का फ़ोटो, मतलब एक पेंट का फाइल बनाए, ठीक है, घर बनाए, उसमें तो कलर भी कर दिए, है ना, और इसको आप फाइल बना करके, आप ए नाम का फाइल बना करके सेव कर दिए, ठीक है, पेंट में। और आप 50 साल के बाद जब आप बुज़ुर्ग हो गए, बूढ़े हो गए, तब उस COMPUTER को खोले और अब देखोगे कि आपका फाइल अभी भी बना हुआ है जो घर आप बचपन में बनाए थे।
मतलब क्या कि इसकी स्टोरेज कैपेसिटी बहुत अधिक है। एक बार आप जब सेव कर दो तो आप जब चाहो तब इसे एक्सेस कर सकते हो। एक फाइल, दो फाइल, हज़ारों फाइल, लाखों फाइल आप सेव कर सकते हो, ठीक है। अगला सेक्रेसी, अब ये बहुत ज़रूरी चीज़ है, ठीक है। कहता है क्या, a computer can also act as act like a safe vault, ठीक है। It can store important information which can not accessed by unauthorised user. जैसे आप मोबाइल में देखते हो ना, मोबाइल में हम लोग पैटर्न लगा के रखते हैं, ये पैटर्न मिला देते हैं, ठीक है। या फिर फिंगरप्रिंट्स होता है जिसमें कि अंगूठा का फ़ोटो बना होता है, वहाँ पे हम लोग लगाते हैं अंगूठा, थंब इम्प्रेशन को। फिर और वॉइस रिकॉग्नाइजेशन होता है जहाँ पे हम लोग बोलते हैं तो हम लोगों का आवाज़ सुन करके लॉक खुल जाता है, ठीक है। पासवर्ड होता है, पासवर्ड लगाते हैं। तो ये सब क्या है, मोबाइल को सिक्योर रखने के लिए ना, मोबाइल को किसी दूसरे लोगों से बचाने के लिए। तो उस तरह काम आप COMPUTER में भी कर सकते हो, COMPUTER में भी आप पासवर्ड लगा सकते हो, है ना। अगला है कैलकुलेटिव। कैलकुलेटिव हम लोग तो देखेंगे कि COMPUTER से आप कैलकुलेशन का काम कर सकते हो। तो a computer can do any type of vast calculation, be it arithmetic और लॉजिकल। कह रहे COMPUTER कोई भी, कितना भी बड़ा मल्टीप्लिकेशन, कितना भी बड़ा डिवीजन, कितना भी बड़ा एडिशन, जो भी हो, सबको वो आराम से कर सकता है, चाहे वो अर्थमेटिकल हो, मतलब कैलकुलेशन से रिलेटेड हो, या लॉजिकल हो, ठीक है। लॉजिकल माने क्या, सोचने समझने की हो, वो सारा काम कर सकता है, ठीक है। तो हम लोग इस तरह से अभी जो है वो देखे क्या एडवांटेज ऑफ COMPUTER है ना। तो एडवांटेज ऑफ COMPUTER हम लोग अभी देखे हैं। तो आज तक अभी का जो वीडियो है वो मैं यहीं तक रहने देता हूँ। इसके बाद फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे इसके नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तो आज का आपका जो होमवर्क है, वो जो होमवर्क है वो आपको अपने COMPUTER की कॉपी में ये फिगर, ठीक है, ये फिगर बनाना है सबके नाम के साथ। मतलब फिगर बनाने के बाद आपको इसे इंडिकेट करना है कि इसे monitor कहते हैं, इसे keyboard कहते हैं, इसे माउस कहते हैं, इसे cpu कहते हैं। फिर एक यूपीएस भी बनाना है आपको, इसमें एक बगल में यहाँ पे यूपीएस बना देना है और यूपीएस का नाम लिखना है, ठीक है। और उसके बाद आपको दो क्वेश्चन करना है, ठीक है, दो दो क्वेश्चन, दो क्वेश्चन बनाना है। पहला क्वेश्चन बनाना है what is computer, what is computer, इसीलिए हम क्वेश्चन को लिख दे रहे हैं, ठीक है, ये पहला होगा। और दूसरा क्वेश्चन बनाना है आपको जिसका आंसर खुद आपको लिखना है ढूंढ करके, अभी तक जहाँ तक पढ़ाया वहाँ तक आंसर दिया हुआ है, आपको ढूंढ करके लिखना है। Write Write advantage, advantage, ठीक है, ऑफ computer. अभी हम लोग देखे हैं ना, स्पीड देखे, एक्यूरेसी देखे, तो ये दो क्वेश्चन आपको कंप्लीट करके रखना है, ठीक है। फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे तो आगे पढ़ेंगे। तो आज का वीडियो यहीं तक। ये दो होमवर्क आपको लिखना है और बना करके रखना है। COMPUTER की एक ही कॉपी रहेगी, उसी में आपको फेयर भी करना है, उसी में आपको सी डब्ल्यू मिलेगा तो वो भी करना है, ठीक है। तो आप वीडियो को रोक करके क्वेश्चन को लिख लीजिएगा और इसके बाद फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में। तो आज के लिए इतना ही, thank you.